Hello everyone, very good evening. कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम है आलोक बाजपेयी और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel WiFi study पर। आप लोग जुड़े हुए हैं इस समय wifi study 2.0 official YouTube channel पर। तो सारे विद्यार्थी जानते हैं मॉर्निंग में 11 बजे हिंदी की क्लास और इवनिंग में रात में साढ़े आठ बजे आप लोगों की जीएस जीके की क्लास हो रही है। तो इन दोनों क्लासेस से लगातार जुड़े रहिए। आप सभी लोग एक बार तेजी से session को भाई शेयर कर दीजिएगा, session को फटाफट से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ पर तेजी से आप सभी लोग भैया session को फटाफट से शेयर कर दीजिएगा। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ यहाँ पर रेगुलर जुड़ते हैं सभी लोग एक बार फटाफट से शेयर करेंगे। अगर कोई डाउट है, कोई प्रश्न है, सभी लोग यहाँ पर प्रश्न भी पूछना शुरू कर देंगे सारे के सारे विद्यार्थी। मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर फॉलो कीजिए, Alok Kumar Bajpai के नाम से फॉलो करेंगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन जरूर मिलेगा। कोई भी कोर्स अनअकैडमी पर लेना चाहते हैं तो बस कोड लगा दीजिए ए बी सर दस, कैपिटल लेटर में आप लोगों को डिस्काउंट मिलेगा। ये अनअकैडमी लाइट फेस्टिवल है, आप लोग देख सकते हो वन सेवन नाइन में। यहाँ पर भी आप लोग ए बी सर दस कोड का प्रयोग कर देना है आप लोगों को। और यहाँ पर देख सकते हैं बीस परसेंट आप लोगों को डिस्काउंट मिल रहा है, कितना, ट्वेंटी परसेंट। तो यहाँ पर भी आप लोग ए बी सर दस कोड का प्रयोग कर देना है, twenty percent discount limited period के लिए ऑफर है। नोट्स आपको मिलने वाले हैं, यदि कोई विद्यार्थी आइकॉनिक Subscription लेता है तो उसको नोट्स वगैरह सब मिलते हैं। कैसे हो भाई सिवाय बाबू, मनोज कुमार शर्मा, सभी लोग बढ़िया हैं एकदम। देखिए बहुत सारे बैचेज आपके शुरू हुए हैं, इनमें से किसी भी बैच में इनरोलमेंट करना हो ए बी सर दस कोड लगाना है। देखिए बहुत सारे बैचेज आपके शुरू हुए हैं, बहुत ज़बरदस्त बैचेज हैं, इनमें से किसी भी बैच में इनरोलमेंट करना है। प्लस कोर्स अगर आपको लेना है तब भी ए बी सर दस कोड लगाना है, और आइकॉनिक कोर्स लेना है तब भी आपको ए बी सर दस कोड लगाना है। और डेली शाम को सात बजे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर मेरी फ्री क्लास से जरूर जुड़ना है। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता के रूप में कहा जाता है? भारत का तोता, तोता ए हिंद किसको कहा जाता है? क्या आंसर होगा बोलिएगा भाई। सिवाय बाबू, Ravindra Pal, S C B status world, Rajesh, सारे लोग आंसर करेंगे। देखो बच्चे बड़ा जबरदस्त सा क्वेश्चन है। भारत का तोता, तोता ए हिंद, ये सब हम लोग मालूम किसको कहते हैं? अमीर खुसरो साहब को कहते हैं। इनका जन्म कासगंज जिले के पटियाली नामक स्थान पर हुआ था। इनकी बड़ी एक प्रसिद्ध रचना है तुगलकनामा, यह इनकी बड़ी प्रसिद्ध रचना है अमीर खुसरो साहब की। सरोजिनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनती हैं 1925 के कानपुर अधिवेशन में। पहली भारतीय महिला होती हैं जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनती हैं। हालांकि पहली महिला एनी बेसेंट थी, लेकिन पहली भारतीय महिला ये हो जाती है। तानसेन का वास्तविक नाम अगर कभी पूछा जाएगा तो रामतनु पांडेय ये भैया तानसेन का वास्तविक नाम है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, who invented the technique of extracting scent, scent को मतलब कह सकते हो परफ्यूम फ्रॉम द रोज, यानी कि गुलाब से इत्र निकालने की तकनीक का जो आविष्कार है वो किसने किया था? कैसे हो भाई? चलिए बहुत बढ़िया, सारे लोग शेयर करते रहो। डेविड बाबू रबर डैम देखा है भाई? चलिए बहुत बढ़िया। गुलाब से इत्र निकालने के जो मेथड है वो नूरजहां की माता असमत बेगम ने इजाद किया था। नूरजहां की माता असमत बेगम ने इजाद किया था, याद रखना है। नूरजहां का वास्तविक नाम क्या है? तो याद रखना है भाई, मेहरुन्निसा बेगम नूरजहां का वास्तविक नाम है। मुमताज महल का वास्तविक नाम जो है वो आपका अर्जुमंद बानो बेगम है। अर्जुमंद बानो बेगम जो है वो नूरजहां का वास्तविक नाम है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्यूस शब्द किससे संबंधित है? क्रिकेट, बैडमिंटन, कबड्डी या वॉलीबॉल? ड्यूस वर्ड ये आपका किससे रिलेटेड है? ठीक है भाई, देखो बहुत बढ़िया सवाल है। हम लोग कहते हैं ना ड्यूस, ड्यूस आपका बैडमिंटन से रिलेटेड है। बैडमिंटन का एक नाम पुनाई भी है, इसलिए कहते हैं बैडमिंटन को पुनाई, पूना से उत्पत्ति मानी जाती है। बैडमिंटन से रिलेटेड कप जरूर याद रखना है, सुधी रमन कप है, उबेर कप है, थॉमस कप है, अमृत दीवान कप है, ये सब भाई आपके बैडमिंटन से रिलेटेड है, नोट कर लीजिएगा। कबड्डी में खिलाड़ियों की संख्या सात है, इसको चेडुगुडु हुतुतु भी कहते हैं। क्रिकेट से related Ranji trophy, Duleep trophy, Sheesh Mahal trophy, उसके बाद में सरजहां कप सारे हैं। वॉलीबॉल श्रीलंका और नेपाल का गेम है और भैया इसमें छह खिलाड़ी होते हैं वॉलीबॉल में। अगला सवाल प्यारे विद्यार्थियों बताओगे किस वर्ष में पहली बार अर्थशास्त्र का अंग्रेजी संस्करण छापा गया था? कैसे हो भाई मयंक बाबू? सारे लोग यार शेयर करो जबरदस्त तरीके से, हमारे प्यारे विद्यार्थियों सभी लोग सेशन को शेयर करेंगे तेजी से। देखो भाई बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, किस वर्ष में पहली बार अर्थशास्त्र का अंग्रेजी संस्करण छापा गया? 1915 में। 1909 में मार्ले मिंटो सुधार हुआ और 1915 में भी एक और बहुत महत्वपूर्ण घटना हुई है, हिंदू महासभा की स्थापना, ये भी आपकी 1915 में, ठीक है। 1965 में food corporation of India FCI का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉम्बे रेडियो क्लब से भारत में रेडियो प्रसारण कब शुरू किया गया? बॉम्बे रेडियो क्लब से भारत में रेडियो प्रसारण जो है वो कब शुरू किया गया था? बॉम्बे रेडियो क्लब से भारत में रेडियो प्रसारण 1923 से। 1924 में एचआरए की स्थापना होती है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन एक क्रांतिकारी संगठन है। 1920 1 अगस्त को असहयोग आंदोलन शुरू होता है। 1925 में काकोरी डकैती कांड होता है।
World youth day observed on which date? जो विश्व युवा दिवस है ये कब मनाते हैं? <clears throat> देखो हम लोग एक चीज जानते हैं, एक होता है यार राष्ट्रीय युवा दिवस, स्वामी विवेकानंद साहब के जन्म दिवस पर मनाते हैं 12 जनवरी को। तो 12 जनवरी कभी नहीं लगाना है। यहां पर पूछा गया विश्व युवा दिवस, ये आपका 12 अगस्त को मनाते हैं हम लोग, ठीक है। और विश्व हाथी दिवस, वर्ल्ड एलिफेंट डे भी मनाते हैं 12 अगस्त को, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा सड़क विकास संगठन जिसको बीआरओ बोलते हैं, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब होती है? बीआरओ की स्थापना यूपी पैट के लिए बिल्कुल है भाई, बिल्कुल बिल्कुल बेहतरीन है यूपी पैट के लिए। देखो भाई, सीमा सड़क विकास संगठन की स्थापना जो की गई है वो की गई है मई 1960 में, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। वर्ल्ड साइट डे, विश्व दृष्टि दिवस कब मनाते हैं? 11 अक्टूबर, 12 मई, 8 अक्टूबर या इनमें से कोई नहीं। अब देखो यहां पर 8 अक्टूबर बड़ा इंपॉर्टेंट है, अक्सर आपको दिख जाता है ये किसी न किसी एग्जाम में वायुसेना दिवस, और जो वर्ल्ड साइट डे है ये भाई इनमें से कोई नहीं। तो बताओगे कमेंट सेक्शन में कब मनाते हैं? बोलिए भाई, बिल्कुल रेडियो ऑपरेटर के लिए भी है। सारे लोग शेयर करो यार तेजी से, सबसे पहले तो भाई शेयर करो तेजी से session को, तभी आनंद आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धातु को छोड़कर प्रायः सभी धातुएं पारे के साथ मिलकर मिश्र धातु बनाती हैं? पारे के साथ मिलकर के मिश्र धातु बनाती हैं। देखो भाई, पारे के साथ मिश्र धातु बनाती हैं वो है आपकी कौन सी? एफई, लोहे को छोड़ करके बाकी सभी, ठीक है। गोल्ड का सिंबल हो गया एयू, सिल्वर हो गया ये चांदी का, और जिंक जस्ता, ठीक है भाई, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा पड़ोसी देश भारत के साथ भूमि सीमा साझा नहीं करता है? कौन सा भाई भूमि सीमा साझा नहीं करता है? बहुत ध्यान से समझिएगा। देखो बच्चे, हम लोग कहते हैं ना बांग्लादेश लगता है, म्यांमार लगता है, पाकिस्तान लगता है, लगता है ना, बिल्कुल लगता है। लेकिन मालदीव बेसिकली हम लोग कहते हैं ना कहां पर, समंदर के एक आइलैंड के फॉर्म में रहता है, तो इसीलिए हम लोग कहते हैं भाई ये मुख्य भूमि जो सीमा है उससे नहीं लगता है। क्लियर है ना सारे लोगों को, हाँ या ना? नेक्स्ट क्वेश्चन, अनब्रेकेबल जो है ये किसकी पुस्तक है? Basically it is autobiography, unbreakable, unbreakable autobiography है, सुपर मॉम की है। सुपर मॉम कहता है किसको कहा जाता है? मैरी कॉम को। इनके ऊपर एक फिल्म भी बनी थी भाई, इसी के ऊपर प्रियंका जो चोपड़ा है उसमें बॉक्सर बनी है ये मैरी कॉम के नाम से। सचिन तेंदुलकर की ऑटोबायोग्राफी है, सारे लोग जानते हैं, प्लेइंग इट्स माई वे.
Playing it's my way Sachin Tendulkar की ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, comptroller and auditor general submit his report to whom? नियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसको अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है? बिल्कुल मैरीटाइम, बहुत बढ़िया कार्तिक शर्मा, बहुत बेहतरीन, एकदम तगड़े से आंसर करते रहिए, शेयर करते रहिए। बिल्कुल संजय बाबू आराम से देखो भाई, सीएजी भारत के सबसे बड़े लेखा अधिकारी हैं। आर्टिकल नंबर 148 से लेकर के 151 तक उल्लेख है पूरे संविधान में आर्टिकल के माध्यम से। और सीएजी चूंकि इनको क्यों कहते हैं सबसे बड़ा लेखा अधिकारी, हमारे इंडिया में दो फंड है, article 266 consolidated fund, article 267 contingency fund. दोनों से जो पैसा खर्च होगा उसका हिसाब किताब कौन लेंगे भाई? सीएजी साहब। किससे लेंगे? सरकार से। तो सीएजी अपनी रिपोर्ट बनाएंगे, वो रिपोर्ट प्रेसिडेंट के पास सबमिट करेंगे, प्रेसिडेंट उसको सदन में रखवाएंगे लोकसभा में, और लोकसभा में फाइनल जांच करेंगे पब्लिक अकाउंट कमेटी, और फाइनल रिपोर्ट बनाएगी पीएसी, जो कि लोकसभा स्पीकर के पास में सबमिट करेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उस वायसराय का नाम बताइए जिसकी मृत्यु भारत में हुई। देखो बड़ा बढ़िया सवाल है, क्योंकि इनका मकबरा तो है यहां पर गाजीपुर में है कॉर्नवालिस का, लेकिन मृत्यु अगर पूछा जाएगा तो आपके एग्जामिनर जो पेपर सेटर हैं जब बनाते हैं तो इसको मानते हैं, कहते हैं इनकी कब्र तो है लेकिन मृत्यु इनकी शेर अली खान, एक अफगान था शेर अली अफरीदी, जिसे शेर अली भी कहते हैं, इसने भारत के वायसराय मेयो को 1872 में मारने के लिए जाना जाता है। ये सेलुलर जेल का इंस्पेक्शन करने के लिए गए थे, वहीं पर बदली बहुत ज्यादा थी, अंधेरा था, जैसे बोट पर बैठते हैं ये इनकी हत्या कर देता है चाकू मार करके। अबुल फजल के पिता कौन थे? अबुल फजल के पिता का क्या नाम है, आंसर बताइए। अबुल फजल आईने अकबरी के लेखक, इनके पिता जो हैं वो शेख मुबारक हैं। और जो मजहर का प्रारूप बनता है, मजहर 1579 में अकबर जो बनवाता है, ये शेख मुबारक उसके मुख्य होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है। उससे पहले अबुल फजल आईने अकबरी जानते हैं हम लोग। हड़प्पा स्थल की खुदाई के समय में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक कौन थे? बच्चे ये इंग्लिश वाली क्लास में पूछो भाई, इंग्लिश का जीएस जीके से संबंधित हमसे कुछ पूछोगे हम बताएंगे। इंग्लिश सबसे अच्छा सीखने का तरीका है, एक न्यूज़पेपर लो, उस न्यूज़पेपर को कम से कम पाँच छह दिन पढ़ो। शुरुआत में तो एक दिन में एक पढ़ नहीं पाओगे। और डिक्शनरी रखो, जितना वर्ड कलेक्शन होगा देखो उसमें, उससे आपका इंग्लिश सबसे अच्छा इंप्रूव होगा। कोई किसी को इंग्लिश सिखा नहीं सकता है, तरीका बता सकता है, सीखना आपको ही है।
बिल्कुल इंपॉर्टेंट है नेट के लिए एकदम। सुमन यादव, हड़प्पा सभ्यता की खुदाई के समय में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक जॉन मार्शल हैं। दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा स्थल की खोज की। आर डी बनर्जी ने मोहनजोदड़ो स्थल की खोज की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आप देख सकते हो, ये पूरा मैंने जो बताया आपको। हड़प्पा संस्कृत के निम्नलिखित में से किस स्थल से सिंदूर का प्रमाण मिला हुआ? सिंदूर, बोलिए डेविड राजपूत, तगड़े से पढ़ो भाई यूपीएससी के लिए, है ना। बिल्कुल देखो कौन सा सिंदूर का प्रमाण देता है, तो सिंदूर का प्रमाण देता है भाई नौसेरा। कौन प्रमाण देता है? नौसेरा सिंदूर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सिराज के नाम से किसे जानते हैं? भारत का सिराज है भाई आपका जौनपुर। यहां पर है जौनपुर, बिल्कुल है भाई। जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने मोहम्मद बिन तुगलक की याद में की थी। जौना खान नाम था मोहम्मद बिन तुगलक का, इसलिए। मथुरा की बात करेंगे, यमुना नदी के किनारे है। जौनपुर पूछा जाएगा, गोमती नदी के किनारे है। आगरा पूछा जाएगा, यमुना नदी के किनारे है। अजमेर के पास से एक नदी निकलती है, Luni. Next question, discovery of India Jawaharlal Nehru ने किस जेल में लिखी थी? डिस्कवरी ऑफ इंडिया बहुत प्रसिद्ध किताब है। उसके बाद आधुनिक समय में रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया भी लिखी गई, वो मेघनाथ शाह ने लिखी, मेघनाथ देसाई ने लिखी थी। और यह डिस्कवरी ऑफ इंडिया अहमदनगर जेल में यह नेहरू जी ने लिखी थी। यरवदा जेल में 1932 में गांधी अंबेडकर के बीच में एक समझौता होता है, उस समझौते को पूना समझौता कहते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उसमें मध्यस्थता करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में, अब तक कुल कितनी बौद्ध संगीतियां हुई हैं? अब तक ओवरऑल कितनी बौद्ध संगीतियां हुई हैं? फटाफट आंसर कीजिए। देखो यार, जब भी बुद्धिस्ट काउंसिल्स की बात करते हैं तो बुद्धिस्ट काउंसिल ऑथेंटिक हुई हैं चार, राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, ये चार ऑथेंटिक हैं, याद रखना है। तो हम क्या बताएंगे यार, चार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a heart full of burden, ये भैया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? Richard Attenborough, Kuldip Nayar, T N Seshan या एपीजे अब्दुल कलाम? इसका सही उत्तर प्यारे विद्यार्थियों हो जाएगा टीएन सेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Arya Samaj movement believed in, Arya Samaj आंदोलन जो है वो किसमें विश्वास करता है? सर्वेश्वरवाद में, बहुदेववाद में, वैदिक कर्मकांड में या मूर्ति पूजा में?
बिल्कुल काम करेगा भैया, हंड्रेड परसेंट, इसीलिए इसका नाम सभी परीक्षाओं के लिए है। बिल्कुल योगेंद्र दीक्षित जी। देखो भाई, आर्य समाज आंदोलन जो विश्वास करता है वो वैदिक कर्मकांड में भूदान आंदोलन की शुरुआत हुई थी। कहां पर भूदान आंदोलन की शुरुआत हुई? हम लोग जानते हैं आचार्य विनोबा भावे ने पहला गांव पोचमपल्ली, उस समय के हिसाब से आंध्र प्रदेश है, आज के हिसाब से तेलंगाना है, तो हम लगाएंगे भैया तेलंगाना, क्योंकि आंध्र प्रदेश विकल्प में नहीं दिया गया है। ठीक है, बिल्कुल सारे परीक्षाओं के लिए मैंने इसीलिए इसका नाम रखा है, हर लेवल का क्वेश्चन मिलेगा, एक्सप्लेनेशन मैं इसीलिए सारे विकल्पों का लगभग कर देता हूं। ज्वालामुखी पर्वत माउंट हेलेना, ये भाई कहां पर है? माउंट हेलेना भी बोलते हैं, हेलेन भी बोलते हैं, कहां है? चिली, जापान, फिलीपींस या अमेरिका? बिल्कुल बिल्कुल रानी मौर्य। देखो भाई माउंट हेलेना जो है वो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, 50 स्टेट्स याद रखना है। फिलीपींस की राजधानी अगर पूछा जाएगा तो मनीला है। चिली की कैपिटल अगर कभी पूछी जाएगी तो सेंटियागो है चिली की कैपिटल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जीएसटी लागू करने के लिए कौन सी कमेटी ने सुझाव दिया था? जीएसटी लागू करने के लिए कौन सी कमेटी ने सुझाव दिया था? सही उत्तर क्या होगा भाई? देखो भाई जीएसटी लागू करने के लिए जो सुझाव दिया वो विजय केलकर समिति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिलादित्य के नाम से किसको जानते हैं? बड़े बेहतरीन से सवाल है यार, एकदम तगड़े से आंसर करो। बिल्कुल केवीएस के लिए है, हंड्रेड परसेंट है भाई। देखो यार जीएस में क्या है, घुमाना है, पेपर सेटर है, क्वेश्चन को घुमाता है। ठीक है, बस जो बाजीगर लड़का है ना वो सारे एग्जाम देता है लगभग, जो स्ट्रीम है, मान लीजिए किसी का मैथ अच्छा, रीजनिंग अच्छा, जीएस अच्छा, इंग्लिश अच्छा, तो लगभग सारे एग्जाम देता है। वो SSC में भी अपेयर करता है, रेलवे में भी करता है, स्टेट लेवल के एग्जाम है उनमें भी करता है। बुद्धिमानी भी है, जब तक बेरोजगार विद्यार्थी है तब तक उसको करना चाहिए, अगर उसके सिलेबस के दायरे में आता है जरूर करना चाहिए। शिलादित्य जो है वो आपका हर्षवर्धन को कहते हैं। हर्षवर्धन का समय है 606 ईस्वी से लेकर के 647 ईस्वी तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल भारत में स्थित था ही नहीं? बहुत बढ़िया सवाल है, बिल्कुल है भाई Sumit Kumar. Indus valley civilisation एक ऐसी सिविलाइजेशन है बहुत बृहत, बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ किलोमीटर स्क्वायर में फैली थी, पता है ना। आकार कैसा था हड़प्पा सभ्यता का? त्रिभुजाकार। इसका कौन सा स्थल भारत में स्थित नहीं है? मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है, जानते हैं ना। सिंध के लरकाना जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है, सिंध राज्य लरकाना जिला, वहां पर मोहनजोदड़ो भैया स्थित है। ठीक है, यहां तक कोई डाउट तो नहीं किसी को?
बाकी कालीबंगा राजस्थान, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश, लोथल गुजरात में। यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो भैया, कोई भी डाउट नहीं है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष चुने गए? हमने बीसियों बार बताया है भाई, सुभाष चंद्र बोस साहब को हम लोग देश नायक कहते हैं। क्या कहते हैं? देश नायक कहते हैं सुभाष चंद्र बोस साहब। और सुभाष चंद्र बोस बाबू जो हैं ये 1938 में हरिपुरा में, उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष रहते हैं। तो यहां पर हरिपुरा अगर पूछ दिया जाए हरिपुरा कहाँ है, यूपीएससी में एक बार पूछा जा चुका है, तो आप कहेंगे यार गुजरात में है। ठीक है ना, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। वह वेद जो गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया, प्रोज एंड पोएट्री दोनों में लिखा गया वेद कौन सा है? बहुत ध्यान से समझिएगा। ऐसा वेद जो गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है, गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया वेद यजुर्वेद है। कौन सा यजुर्वेद है? ये गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है। ठीक है। और एक चीज याद रखिएगा, इसको हम लोग कर्मकांडी वेद भी कहते हैं, इसको हम लोग कर्मकांडी वेद भी कहते हैं। सामवेद जो है इसका पुरोहित उद्गाता है, और अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण है जिसका नाम है गोपथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? विश्व विरासत दिवस जो है ये भाई कब मनाया जाता है? आंसर क्या होगा? सारे लोग आंसर कीजिएगा। विश्व विरासत दिवस, देखो प्यारे विद्यार्थियों, विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल को, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस। अच्छा क्यों मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। महात्मा गांधी जी 9 जनवरी 1915 को हिंदुस्तान आते हैं साउथ अफ्रीका से। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं, 1 जून को अंतरराष्ट्रीय श्रम दिवस या इंटरनेशनल लेबर डे मनाते हैं। डेविड बाबू क्लियर हो रहा है कि एक option? In search of Gandhi ये पुस्तक के लेखक कौन है? इन सर्च ऑफ गांधी पुस्तक के लेखक कौन है भाई? तेजी से आंसर करोगे। देखिए इन सर्च ऑफ गांधी ये रिचर्ड एटनबरो है। किस जोड़े को सही मिलाया गया है? कौन सा जो पेयर है वो सही मैच्ड है? देखो भाई, विटामिन ए कमी से रतौंधी होता है, सी की कमी से स्कर्वी, तो ये तो होगा नहीं। हाँ ये एकदम सही है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी, ये वाला विकल्प सही है। सी की कमी से स्कर्वी होता है और रिकेट्स हो जाएगा डी वाला। तो ये भी गलत दिया गया है, ये भी गलत दिया गया है, ये भी गलत दिया गया है, ये वाला सही है तो सही मिलाया गया है बी। किस रोग का कारण विषाणु है, वायरस है?
चलिए बहुत बढ़िया बात है, अगर कोई दिक्कत नहीं होती है तो। देखो भाई बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है। ये जो रोग का कारण विषाणु है, ये विषाणु हो जाता है एड्स, ये भी बैक्टीरिया से, ये भी बैक्टीरिया से, ठीक है, ये भी भाई बैक्टीरिया, ये आपका एड्स हो जाता है वायरस से, एचआईवी वायरस होता है इसका। पानीपत का दूसरा युद्ध सारे लोग जानते हैं, आप लोगों ने उत्तर देख भी लिया है, तो हम दिखाई देते हैं 1556 में। पहला युद्ध पानीपत का 26 में, दूसरा 56 में, तीसरा 1761 में, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहां गाया गया था? हमारा राष्ट्रगान पहली बार, आवाज नहीं आ रही, कौन कह रहा है आवाज नहीं आ रही? साउंड तो ओके है ना बच्चे, सारे विद्यार्थियों बोलिएगा। बहुत बढ़िया सवाल है। राष्ट्रगान के मतलब हो गया जनगण मन, राष्ट्रगीत के मतलब हो गया वंदे मातरम। एक चीज याद रखो, वंदे मातरम पहले गाया गया अठारह सौ छियानवे कलकत्ता अधिवेशन में, जनगण मन बाद में गाया गया 1911 कलकत्ता अधिवेशन में। तो यही पूछा है जनगण मन, तो देखो कहाँ है 1911 कलकत्ता, खट से लगाओ यार। अब दोनों के अध्यक्ष याद कर लो। अठारह सौ छियानवे में रहीमतुल्ला सयानी अध्यक्ष है जब वंदे मातरम गाया गया। जनगण मन जब गाया गया तो विशन नारायण धर अध्यक्ष है। ये भी कलकत्ता में हुआ, ये भी कलकत्ता में हुआ, ठीक है, ईयर दोनों का अलग अलग है। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय कहाँ है? मध्य प्रदेश हाईकोर्ट। तो बढ़िया सवाल है। हाईकोर्ट की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट है भाई जबलपुर। भोपाल जो है वो बेतवा नदी के किनारे है। जबलपुर जो है ये आपका नर्मदा नदी के किनारे है। इंदौर की बात करेंगे तो हम लोग जानते हैं अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट यहां पर है, इसको मिनी बॉम्बे भी बोलते हैं इंदौर को। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, जिसको शॉर्ट में यूपीयू भी कहते हैं, UPU universal postal union, universal postal union यानी कि यूपीयू, ये स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न में स्थित है। कहां पर? स्विट्जरलैंड की कैपिटल बर्न में। लंदन की बात करते हैं तो याद रखना है Amnesty International. Amnesty International का हेडक्वार्टर लंदन में, लंदन आपका टेम्स नदी के किनारे है। न्यूयॉर्क में यूएनओ का हेडक्वार्टर है और न्यूयॉर्क आपका हडसन नदी के किनारे है। वाशिंगटन डीसी, डीसी का मतलब डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, नदी पूछी जाएगी पोटोमैक नदी के किनारे वाशिंगटन डीसी शहर स्थित है। ठीक है ना बच्चे? चलिए move to next. Gangotri national park कहाँ है? महाराष्ट्र, जम्मू एंड कश्मीर, छत्तीसगढ़ या उत्तराखंड? गंगोत्री नेशनल पार्क कहां पर है? तेजी से आप सभी लोग आंसर करेंगे भाई, बोलिए सारे लोग। देखो भैया, गंगोत्री नेशनल पार्क जब भी पूछा जाएगा तो आप कहेंगे यार उत्तराखंड में है। उत्तराखंड की स्थापना पूछी जाए 9 नवंबर सन 2000 को हुई। अगर पूछा जाएगा राजाजी नेशनल पार्क तो आप कहेंगे उत्तराखंड में। अगर पूछा जाएगा हेमकुंड साहिब तो हम कहेंगे उत्तराखंड में। सम्राट अशोक से जुड़ा हुआ कालसी स्थल तो हम कहेंगे उत्तराखंड में। अगर पूछा जाए हेलीकॉप्टर उत्सव कहाँ हुआ था तो हम कहेंगे देहरादून में, जो इसकी राजधानी है। इसकी ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी बनी बच्चे? तो हम लोग जान देते हैं यार गैरसैंण में बनी। छत्तीसगढ़ की स्थापना कब हुई? तो 1 नवंबर सन 2000 को छत्तीसगढ़ बना हुआ। छत्तीसगढ़ की अगर बात करते हैं अटल नगर कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है। ये सारे के सारे बड़े इंपॉर्टेंट हैं। अब अगर पूछा जाए यह यूटी कब बना तो 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर डिक्लेयर्ड एज यूटी, और इससे कट के लद्दाख को भी एक यूटी बनाया गया। रैंड किस कंट्री की करेंसी है? रैंड, रैंड बताओगे भाई? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखो रैंड की जब भी बात करते हैं basically it is a currency of South Africa. South Africa की बात करते हैं तो हम लोग जानते हैं एकमात्र अफ्रीका कहेंगे, दिस इज अ कंट्री, ये चूंकि अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है तो अफ्रीका से रिलेटेड हम जरूर बताएंगे आपको एक चीज। Africa is the single continent जहां से तीन लाइंस, तीन रेखाएं, जीरो डिग्री इक्वेटर लाइन भूमध्य रेखा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जिसको बोलते हैं कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और तीसरी है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश जिसको बोलते हैं मकर रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तीनों रेखाएं एक ही महाद्वीप से गुजरती हैं, that is Africa continent. Iran world में सबसे अधिक केसर का प्रोडक्शन करता है, कैपिटल तेहरान है। रोमानिया की कैपिटल बुखारेस्ट है जो डेन्यूब नदी के किनारे है। नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो है और नॉर्वे वर्ल्ड में मैथमेटिक्स के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार देता है, that is Abel award. Abel known as Nobel prize of mathematics, ये पॉइंट जरूर याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will host the 2022 Commonwealth Games? ये कहां पर भैया हम लोग जानते हैं, ये बर्मिंघम, ठीक है, ये हो रहे हैं। चमगादड़ अंधकार में उड़ सकते हैं क्योंकि वह शक्तिशाली तरंगें रखते हैं, तेज आंखें रखते हैं या प्रोड्यूस अल्ट्रासोनिक वेव्स। तो हम सारे लोग जानते हैं कि चमगादड़ हमेशा दिन में लटके रहेगा, रात में क्योंकि अल्ट्रासोनिक वेव्स भैया उत्पन्न करते हैं, इसलिए ऐसा होता है। Which of the following was not given by Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के बारे में अगर जब भी हम पढ़ते हैं तो महात्मा गांधी सर्वधर्म समभाव की बात करते थे, राम राज्य की बात करते थे। उन्होंने अपने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में लिकर प्रोहिबिशन की बातचीत की थी और इसी के चक्कर में हो गया चौरी चौरा 5 फरवरी 1922 को पूरा खेल ही ऐसे हो गया। शराब की दुकान के बाहर धरना हो रहा था, ब्रिटिश पुलिस पहुंचती है, अनुयायी जो गांधी जी के फॉलोअर्स होते हैं उनको हटाने की कोशिश करती है, नहीं हटते हैं, गोली चला देते हैं। गांधी जी का कुछ अनुयायी फॉलोअर्स मारे जाते हैं, बाकी के फॉलोअर्स बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं, पास में पुलिस चौकी होती है उसको आग लगा देते हैं और गांधी जी का नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ये एक हिंसक हो जाता है और गांधी जी उस आंदोलन को विड्रॉ कर लेते हैं। हैवी इंडस्ट्रीज को गांधी जी कभी भी सपोर्ट नहीं करते थे, कभी भी। वो तो कहते थे यार चरखा चलाओ सूत का, तो अब सूत काटना उनका उसमें बड़ा जबरदस्त विजन था, पर कैपिटा इनकम बढ़ रहा था। ऐसा मत सोच सूत काटने से खाली गांधी जी ने बता दिया, ऐसा नहीं है। अगर आप जब भी इतिहास के एक इकोनॉमिक हिस्ट्री के राइटर हैं सब्यसाची भट्टाचार्य, जब आप पढ़ते हो तो वहां पर बहुत जबरदस्त उन्होंने इसके बारे में वर्णन किया है। ठीक है भाई, क्लियर है बिल्कुल। बाकी ग्राम पंचायत श्रम की गरिमा दिया ही था। कौन सा सही है इनमें से, कैपिटल्स हैं कंट्रीज हैं? इजिप्ट यानी कि मिस्र, मिस्र की कैपिटल कैरो बोलते हैं अंग्रेजी में, काहिरा बोलते हैं हिंदी में, तो ये तो यार रॉन्ग है। यहां पर पूछा है सही कौन सा है। कैमरून, काहिरा बिल्कुल गलत है, ये भी गलत है। तंजानिया के सामने लिखा हुआ है हेलसिंकी, बिल्कुल गलत है। ये वाला सही है, नाइजीरिया अबुजा। तंजानिया की कैपिटल है Dodoma, Dodoma is capital of Tanzania and Helsinki is capital of Finland. ठीक है, क्लियर है ना? यहां तक किसी को कोई doubt? Rani Maurya, Suraj Dubey, any doubt, any question? यहां तक जरा सा भी डाउट हो तुरंत कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ लोगे, कोई भी संकोच नहीं करना है, कोई भी दुविधा मन में नहीं रखनी है।
बोलिएगा, ठीक है ना। चलिए मूव टू नेक्स्ट। इसका आंसर हो गया Nigeria Abuja, right, this is the right sequence, right pair, ठीक है। Next question, when gas is turned into a liquid that process is called. जब कोई गैस जो है वो द्रव में बदलती है, that is known as condensation. Condensation मतलब होता है संघनन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a paper written by hand is called. हाथ से लिखा गया कोई पेपर है उसको हम क्या कहेंगे? देखो हाथ से तो यार थीसिस भी होती है, पीएचडी जो लोग करते हैं थीसिस लिखते हैं। हैंडीक्राफ्ट हाथ से बनाया गया कोई कारीगरी है, और हैंडवर्क शिल्प ये भी हाथ से बनाया गया, लेकिन हाथ से लिखे गए पेपर हैं, बहुत पुराना हो गया, डेट इज कॉल्ड मनुस्क्रिप्ट, यानी कि पांडुलिपि बोलते हैं। कौन सा सही है, which is which of the following is correct, कौन सा करेक्ट है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, देखो बहुत ध्यान से समझिएगा, सारी चीजें डिटेल में तो बता रहे हैं यार। हेलीकॉप्टर के आविष्कारक हैं ब्रैकेट, ये हटा दो, सैमुअल कोल्ट नहीं होंगे। सैमुअल कोल्ट जो हैं ये रिवॉल्वर के आविष्कारक हैं, तो ये तो मिसमैच हो गया ना, ये मिसमैच ब्रैकेट हो गया हेलीकॉप्टर के रिवॉल्वर के। सैमुअल कोल्ट। क्लोरोफार्म के लैंड स्टॉर्म नहीं, land storm basically match box बनाया था, माचिस मैच बॉक्स। क्लोरोफॉर्म के सिम्पसन और हैरिसन है, सिम्पसन और हैरिसन जो हैं ये आपके क्लोरोफॉर्म के, लैंड स्टॉर्म मैच बॉक्स के, तो ये भी गलत। That is the right option number three. Cinematography ये किसने दिया? थॉमस एडिसन ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। Which of the following is not written by Munshi Premchand? Munshi Premchand का कौन सा रिटर्न नहीं है इनमें से? गबन, गोदान, मानसरोवर या द गाइड? बहुत ध्यान से समझिएगा। गबन, गोदान, निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि, पूस की रात, शतरंज के खिलाड़ी, सब प्रेमचंद। प्रेमचंद साहब को कथा सम्राट भी कहते हैं। प्रेमचंद साहब का जन्म बनारस के लमही में हुआ। प्रेमचंद लमही में जन्मे, बड़ा दिया हिंदी का मान। समझ रहे हैं, बड़ा अच्छा ये कहा गया है। द गाइड या प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है। Which of the following is correct? कौन सा करेक्ट है? वन साइड में अवार्ड है, वन साइड में आप देख सकते हैं सेक्टर है, कौन से सेक्टर का कौन सा अवार्ड है। एक मिसमैच है, वो आपको बताना है। क्या करेक्ट होगा बच्चे, तेजी से आंसर करोगे भाई। बहुत बढ़िया सा सवाल है। बेसिकली पुलित्जर अवार्ड पूछा जाएगा रिलेटेड टू जर्नलिज्म, बिल्कुल सही है। Bidhan Chandra Roy award related to medicine बिल्कुल सही है। Orange award related to literature बिल्कुल सही है। All of the above are right, correct.
ठीक है, बिल्कुल भैया इंजीनियर बाबू क्लियर है? एक बार यार तुम लोग यस लिखा करो और शेयर किया करो, बस यस एंड शेयर। ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंडोला महल किस राज्य में स्थित है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या वेस्ट बंगाल? हिंडोला महल देखो बहुत ध्यान से समझिए, हिंडोला पैलेस जो है या हिंडोला महल है यह मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक नेशनल पार्क यानी कि राष्ट्रीय पार्क है, याद रखना है। भारत का हृदय प्रदेश भी कहते हैं, ठीक है, याद रखना है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा प्रदेश है, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद सीटें सबसे अधिक हैं, पॉपुलेशन सबसे अधिक उत्तर प्रदेश की है, ठीक है, याद रखना। गुजरात की बात करेंगे, सबसे लंबी कोस्टल लाइन इसी की है, सबसे लंबी तटरेखा गुजरात की, ठीक है। Next question, which of the following is not correct? कौन सा करेक्ट नहीं है? वन साइड में डांस है, वन साइड में स्टेट है। नट नाटिन, जाट जाटिन, विदेशिया, तीनों नृत्य बिहार के हैं, तो हिमाचल कहां से हो जाएगा? ये गलत है यार। लाहौर रिलेटेड टू मेघालय हंड्रेड परसेंट सौ टका सही, मंडो रिलेटेड टू गोवा सौ टका, Hatri and Yakshagana both related to Karnataka. Clear? Next question, which is the largest river of North America? North America की लार्जेस्ट रिवर कौन सी है? बहुत ध्यान से समझिएगा। रिवर की जब भी बात करते हैं तो कहेंगे यार एशिया की कौन सी है, यूरोप की कौन सी है, नॉर्थ अमेरिका की कौन सी है, फिर कहेंगे साउथ अमेरिका की कौन सी है, फिर कहेंगे ऑस्ट्रेलिया की कौन सी है, सारे एकदम याद कर डालो। एशिया की यांगजी बोलते हैं हम लोग, बिल्कुल सही है यार। यूरोप की बोल्गा बोलते हैं, सौ टका सही है। नॉर्थ अमेरिका की सबसे बड़ी नदी मिसौरी मिसिसिपी बोलते हैं, साउथ अमेरिका की अमेजन बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया की मर्रे बोलते हैं। सारी रट मारो, कोई भी आए उत्तर आपकी आंखों के सामने हो, ठीक है ना। कड़क कर देना, कड़क, समझ रहे हो ना? कड़क का मतलब होता है एकदम यार सटीक लगा हमारा, और सटीक तभी लगेगा जब मेहनत करोगे, बगैर मेहनत के कुछ भी सटीक नहीं होने वाला। तुक्का राम तुक्का नहीं चल पाएगा, ठीक है ना। क्यों राजीव रंजन, अंजनी मौर्य, रानी मौर्य बोलोगे भाई, जय पाटनी, योगेश सिंह, सारे लोग बताते जाइएगा। और यूरोप की गंगा भी बोलते हैं हम लोग इसको, वोल्गा को। Next question, Nagoba Jatara is a tribal festival, कहां से, किस स्टेट से रिलेट करता है? बिहार, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ या Telangana? Nagoba Jatara is a tribal festival related to which state? क्या आंसर होगा? नगोबा जात्रा की बात करते हो तो Nagoba Jatara related to Telangana. Telangana established on second of June 2014।
जब यह सेपरेट हुआ फ्रॉम आंध्र प्रदेश तो आंध्र प्रदेश के टेन डिस्ट्रिक्ट्स इसमें इंक्लूड किए गए। Uttarakhand established on ninth November year 2000, Chhattisgarh established on first November year 2000। And Bihar की बात करते हैं तो अभी हम लोगों ने देखा एक नई सरकार बनी, लालू यादव जी के सुपुत्र तेजस्वी यादव डिप्यूटी सीएम बन गए, नीतीश कुमार साहब सीएम बन गए, उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़ दिया और बड़ा जबरदस्त सरकार बना दी। महाराष्ट्र में कुछ ऐसा हुआ कि शिवसेना के ही एकनाथ शिंदे साहब अपने बहुत सारे विधायकों के साथ जुड़ गए और उन्हें अपने विधायकों के साथ चले गए बीजेपी में और बन गया भैया उनके मसीहा के रूप में सीएम। तो बड़ा ये राजनीति में उथल पथल अभी इस वर्ष हम लोगों को देखने को मिली है। ठीक है, क्या हो गया भाई अंकित चौधरी, बोलो क्या समस्या है अंकित बाबू, बोलिए। न्यू रायपुर को ही अटल नगर बना दिया गया है, बिल्कुल सही है, सौ टका सही है एकदम। होनियारा ये किसकी कैपिटल है? पापुआ न्यू गिनी। बोलो अंकित बाबू क्या दिक्कत है? कह रहे हैं चाचा भतीजा की सरकार, राजनीति में चाचा भतीजा ये सब बहुत जल्दी बन जाते हैं, देखा है ना आप लोगों ने, बड़ा मजा आता है यार, हैं? बिहार के बच्चे मेरे साथ बहुत जुड़ते हैं और आ, बिहार में जो लास्ट वाला एग्जाम हुआ था एसआई का, लगभग 35 बच्चों ने मेरे पास जो मेरे से पढ़े थे सीधे 35 बच्चों ने अपने वीडियो बना करके भेजे थे कि सर मैं सेलेक्ट हो गया हूँ। उनके वीडियोज आज भी मेरे पास है, पैंतीस, थर्टी फाइव स्टूडेंट्स केवल। और जो बीपीएससी का एग्जाम हुआ उसमें भी बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। तो बिल्कुल बहुत सारे स्टेट के बच्चे जुड़ते हैं, लगभग जितने स्टेट हैं, जितने यूटीज से भी बच्चे बहुत सारे जुड़ते हैं। तो आप लोग बस मेहनत करते रहोगे, सिलेक्शन उसी का होगा जो मेहनत करेगा, अपना काम अच्छा कंटेंट देना, अच्छे तरीके से एलिबरेट करके पढ़ाना, ठीक है। वो नियरा भाई सोलोमन आइलैंड की है, ठीक है। ग्रीनलैंड की कैपिटल याद रखना Nuuk, N U U K. Next question, ये आप देख सकते हो, ये मैंने कहां कहां पर है लिख दिया है। एशिया में न्यूनतम क्षेत्रफल वाला देश कौन सा है? एशिया में मिनिमम जो लीस्ट एरिया है वो किसका है? एशिया में लीस्ट एरिया की बात करते हो तो एशिया में लीस्ट एरिया वाला है मालदीव। मालदीव की कैपिटल माले है। सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी है। सबसे पहले वर्ल्ड में फेस बायोमेट्रिक, जो फेस होता है फेस बायोमेट्रिक, अभी हम लोग जाते हैं बायोमेट्रिक फिंगर वाला करते हैं, अब फेस वाला भी हो गया, हर जगह लगभग लग गया है। सबसे पहले इसने स्टार्ट किया सिंगापुर।
भूटान का जो नेशनल गेम है वो आर्चरी, तीरंदाजी है। कैपिटल इसकी थिम्पू है, करेंसी इसकी नगुल्ट्रम है भूटान की, और भूटान की जो संसद है वो तसांगडू कहलाती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका में भैया इस साल बहुत बवाल हुआ, महंगाई चरम पे हो गई, चीजें उपलब्धता नहीं थी, इतना कर्ज ले लिया श्रीलंका ने, क्या होगा। गोटबाया राजपक्षे के घर में घुस गए राष्ट्रपति भवन के अंदर, लोग स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं, वहां खाना बना के किचन में खा रहे हैं। गोटबाया राजपक्षे दूसरे रास्ते से अंदर कुछ गुप्त रास्ता होगा उससे निकल करके भाग करके पहुंचे थे मालदीव। पढ़ा था ना आप लोगों ने, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? कितना बवाल हुआ था यार। इस वर्ष बहुत सारी घटनाएं देखने को मिली। एक तो यूक्रेन एंड रसिया वार बहुत फेमस रहा। दूसरा तालिबानिस्तान बन गया अफगानिस्तान की जगह, देखा ना तालिबान ने अफगानिस्तान को कैप्चर कर लिया, पूरा अधिकार कर लिया। तीसरा श्रीलंका वाला हो गया, और चौथा और चल रहा है मामला चाइना ताइवान वाला, रसिया भी इधर से है, इधर से अमेरिका भी है, समझ रहे हैं ना। तो ये बड़ा मामला चल रहा है आजकल। एक आए हैं बाबा, कह रहे हैं सब मोह माया है। कौन बाबा हैं भैया? अनिल बाबा, बाबागिरी करो फिर, ठीक है अनिल बाबू, बाबागिरी का काम करो, पढ़ो मत फिर। बाबा गोरखनाथ के गुरु का क्या नाम है? गोविंद भगपदा, विरजानंद, मत्स्येंद्रनाथ, समर्थ रामदास। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिरजानंद स्वामी दयानंद सरस्वती का नाम, दयानंद सरस्वती के गुरु का नाम है। मत्स्येंद्रनाथ गुरु गोरखनाथ के गुरु का नाम मत्स्येंद्रनाथ है। गोविंद भगपदा आचार्य शंकराचार्य के गुरु का नाम, आचार्य शंकर या शंकराचार्य। समर्थ गुरु रामदास शिवाजी के गुरु का नाम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, Indian Military Academy was founded at, हम लोग ये तो जानते हैं यार आईएमए देहरादून में है, लेकिन आईएमए बनाया किसने था? Basically IMA was established in the duration in the time of Lord Wellington. Basically Lord Wellington ने इसको एस्टेब्लिश कराया था, ये 1932 में। 1948 में एनसीसी बना। कमेंट सेक्शन में एनसीसी का फुल फॉर्म लिख के बताओ जल्दी से। 1954 से भारत रत्न दिया गया। 1958 में डीआरडीओ बना और नासा भी बना, नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन भी बना, और Defence Research and Development Organisation, both are established on 1958। So 1958 is most important date. Clear है ना?
The appropriation bill is related to, विनियोग विधेयक किससे रिलेटेड है? आर्टिकल 114, 115, 262 एंड 108। देखो भाई 108 is important, 108 related to joint session, किससे रिलेटेड है भाई? ज्वाइंट सेशन से 108। 108 जो ज्वाइंट सेशन संयुक्त बैठक है, इसको बुलाएगा कौन? उसको बुलाएंगे भाई प्रेसिडेंट बाबू, माननीय प्रेसिडेंट साहब। और इसका चेयरमैन अध्यक्ष कौन होगा इस बैठक की? और इस बैठक का अध्यक्ष हमेशा लोकसभा स्पीकर होता है, ठीक है। आर्टिकल 262 रिलेटेड टू अंतरराज्यीय जल विवाद, इंटर स्टेट वाटर कंट्रोवर्सी, ठीक है भाई। फर्स्ट बार देख रहे हो, चलिए बहुत बढ़िया है भाई योगेंद्र बाबू, बहुत शानदार। ये हो गया 114 से appropriation bill. India's highest railway station कौन सा है? सबसे अधिक ऊंचाई पर बना रेलवे स्टेशन बताओगे भाई? सबसे अधिक ऊंचाई पर जो रेलवे स्टेशन है वो कौन सा है? फटाफट आंसर करिए भाई, जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर करो, मैं पानी पी लेता हूं जल्दी फास्ट। बिल्कुल बिल्कुल देख रहा हूं मैं सारे कमेंट, बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन। कुछ लोग बड़ा अच्छा आंसर कर रहे हो। देखो भाई, बिल्कुल बच्चे, इसका आंसर हो जाएगा लद्दाख में नहीं है यार, घूम रेलवे स्टेशन। बताओगे घूम कहां है? बताइए, कौन बताएगा? गूगल कर लिए? घूम है, गूगल ना करो यार, गूगल करके बताओगे तो क्या फायदा है, जल्दी बताओ कहां है घूम। पहला जो बिम्स्टेक समिट हुआ वो कहां पर हुआ? Bangkok, Thailand capital, BIMSTEC. Next है एंटोनियो मैरिकॉन, एक संगीतकार थे, इनका निधन हुआ था हाल ही में, वो रिलेटेड थे इटली से, ठीक है। अब कनाडा की कैपिटल ओटावा है। कनाडा वर्ल्ड में सबसे लंबी कोस्टल लाइन इसी की है, सबसे लंबी तटरेखा वाला देश यही है।
किस वर्ष में लैंडस्टीनर, लैंडस्टीनर बेसिकली इनका पूरा नाम है Karl Landsteiner, he invented blood groups, इन्होंने ब्लड ग्रुप्स को इन्वेंट किया था कार्ल लैंडस्टीनर ने। इनको नोबेल प्राइज इसीलिए दिया गया 1930 में। क्लियर है? चलिए next question, reaction with carbon dioxide and sulphur dioxide produce rust in, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड से अभिक्रिया से जंग जो लगेगी वो किसमें लगेगी? गोल्ड में, टिन में, सिल्वर में या कॉपर में? क्या आंसर होगा? फटाफट आंसर करो तेजी से। किसमें लगेगी जंग भैया? ये जंग लगेगी प्यारे विद्यार्थियों आपकी सिल्वर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chinese, Japanese, Indian, Bhimseni and Baras types of किसके हैं? किसके टाइप्स हैं प्यारे विद्यार्थियों? बोलोगे भैया? ये सभी के सभी टाइप्स हैं आपके कपूर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सही नहीं है? वन साइड में स्पोर्ट्स है, गेम है, और दूसरी साइड में प्लेयर्स की काउंटिंग है, तो कौन सा जो है वो आपका सही नहीं है? एक बार तेजी से आंसर करोगे भाई, फास्ट, सारे लोग तेजी से, फास्ट। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। देखो देखो भाई, सही नहीं है इनमें से आपका नेटबॉल। रग्बी में 15 प्लेयर्स होते हैं, बिल्कुल होते हैं, सौ टका सही है। वाटर पोलो में 7 प्लेयर्स, कबड्डी में 7 प्लेयर्स और नेटबॉल में भी 7 प्लेयर्स, तो नेटबॉल में 7 होते हैं। बाकी वॉलीबॉल 6 है, बास्केटबॉल 5 है, रग्बी में 15 है, आइस हॉकी में 6 है, वॉलीबॉल में भी 6 है, दोनों याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलिए डेविड बाबू। ये देख सकते हो मैंने सारे लिख दिए हैं, ठीक है, सारे के सारे आप लोग याद रखना है। Limca trophy is related to which sports या which game? Limca trophy answer करोगे भाई सारे लोग। संडे को आप लोगों का एक मैराथन क्लास रखूंगा मैं, संडे।
ठीक है, जिसमें एक ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में एकदम सटीक क्वेश्चन आए हुए, ठीक है। Limca trophy related to chess, chess में कितने स्क्वायर होते हैं? 64, याद है ना। क्रिकेट से रिलेटेड पूछा जाएगा, रणजी ट्रॉफी है, दिलीप ट्रॉफी है, शीश महल ट्रॉफी है एंड सरजाह कप है। फुटबॉल का एक अदर नेम भी है, that is soccer, soccer related to football. Azlan Shah cup, Rangaswamy cup, Beighton cup, Aga Khan cup, all are related to hockey. Clear है ना? चलिए मूव टू नेक्स्ट। ये चेस के बारे में लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। ये ट्रॉफीज हैं चेस की, Naidu, Khaitan and Limca. Which is known as Britain of the south, दक्षिण का ब्रिटेन किसको कहते हैं? यही टाइमिंग रहेगा साढ़े आठ से, और कम से कम हम लोग करेंगे साढ़े आठ, साढ़े नौ, साढ़े दस, ग्यारह, ग्यारह तक करेंगे क्लास संडे को। इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण का ब्रिटेन बाय न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की जो कैपिटल है वो वेलिंगटन है। वेलिंगटन पूरे वर्ल्ड में साउदर्न मोस्ट कैपिटल है, इससे ज्यादा दक्षिण में कोई भी राजधानी स्थित नहीं। Which of the following substance is used in the preservation of food stuff? बताओगे भाई, हम लोग कोई भी चीज खाते हैं, चिप्स खाया, रखा हुआ दो महीने पुराना जूस पी लिया, पैक्ड आते हैं सारी की सारी चीजें। पैक का जमाना एक कल्चर चल गया यार कि पैक खाओगे तो अच्छा है, ताजा खाओगे तो खराब है। ऐसे कहते हैं ना, हाँ ताजा खराब नहीं होता। उनका सुबह का शाम हो गया यार खराब, दो महीना पुराना वाला अरे क्या मजा आ गया यार जूस पी के, ठीक है ना। तो आनंद एक कल्चर है, चल गया चल गया। एक ने कहा दूसरा, अब नहीं वो बहुत अच्छा एक वीडियो आपने देखा होगा, हम लोग जानते हैं हमारी पृथ्वी पर पूरे हर जगह पानी ही पानी है, लगभग पचहत्तर परसेंट कहते हैं ना। एक आदमी आया, उसने क्या किया, एक बोतल में पानी, जहां हर जगह फ्री ही फ्री पानी था, एक बोतल में भर करके बेचना शुरू कर दिया और चलने लगा प्रणाली, बिस्लेरी, किनले, तमाम कंपनियां चलने लगी। तो ये जो मैं किसी एक कंपनी का नाम नहीं ले रहा हूं, ये मिनरल वाटर, ठीक है, मिनरल वाटर का कॉन्सेप्ट चलने लगा। बहुत सारे मिनरल वाटर आप लोगों को आने लगे। अब सब मिनरल वाटर का समय हो गया। तो ये खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए सोडियम बेंजोएट का प्रयोग करते हैं।
ठीक है भाई, याद रहेगा, हाँ या ना? क्लियर है? चलिए, सोडियम क्लोराइड होता है NaCl, ये खाने वाला नमक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उससे पहले समझ लोगे सोडियम बेंजोएट का रासायनिक सूत्र हो जाता है। Next question, Chhatrapati Sambhaji Maharaj airport का नया नाम ये भाई जो है ये किसका नया नाम है? एक लिख रहे हैं परेश रावल, हैं? बोलोगे भैया, शानदार तरीके से आंसर कीजिए। देखो यार, छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट भैया औरंगाबाद एयरपोर्ट का नाम अब हो गया। ठीक है, किसी को कोई डाउट तो नहीं यहां तक? यहां तक अगर किसी भी विद्यार्थी के मन में कोई डाउट है तो पूछ सकता है भाई। एनी डाउट एनी क्वेश्चन यहां तक तो तुरंत पूछोगे भाई। रानी मौर्य, पुलकित मित्तल, रूपांकर चट्टोपाध्याय, डेविड राजपूत, कोई सवाल हो एक बार लाइक बटन पर जरूर प्रेस कर देंगे सारे लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करतारपुर किस नदी के किनारे स्थित है? करतारपुर, रावी, ब्यास, झेलम या चेनाब? देखो करतारपुर की जब भी बात करते हैं, बेसिकली करतारपुर कॉरिडोर बनाया गया था और ये आपका रावी नदी के किनारे है। रावी नदी पर एक बांध बना हुआ है रंजीत सागर, इसका लोकल नेम है थीन बांध। थीन बांध इसका लोकल नाम हो गया। ब्यास नदी पर एक बांध बना हुआ है जिसको बोलते हैं पोंग बांध, PONG। झेलम पर एक बांध बना हुआ है जिसको बोलते हैं मंगला बांध। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Antananarivo is the capital of which country? Antananarivo किस देश की राजधानी है? ग्रीनलैंड, न्यूगिनी, बोर्नियो या मेडागास्कर? देखो भाई, अनंता मारिवो जो कैपिटल है ये है मेडागास्कर की कैपिटल। किसकी कैपिटल है? मेडागास्कर की कैपिटल है। ठीक है बच्चे, तो आज यहीं तक रखा जाए, ठीक है, हाँ या ना एक बार बता दीजिएगा कैसे क्वेश्चन लगे, आनंद आया? सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट, जितने लोग भी जुड़े हुए हो भाई, सारे के सारे लोग, एक चीज जरूर याद रखिएगा, session अच्छा लगा हो हमारा तो एक बार लाइक जरूर करोगे, शेयर जरूर करोगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करोगे। लेकिन उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो रिपोर्ट एंड विन है, जितने लोग भी हो भाई, सारे के सारे लोग session शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को भाई सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
ठीक है, ओके, चलिए, okay, thank you everyone, good night. बढ़िया से रहें, सावधान रहें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, मन लगा करके पढ़ते रहिए। Okay, thank you.